Hello friends, myself doctor Sushila Saini, gynaecologist and obstetrician. और जैसे कि मैं बता रही हूँ कि मैं gynecologist हूँ और जैसा कि आप सभी जानते भी हैं, तो मैं आज आपसे बात करने जा रही हूँ कॉमन गायनिक प्रॉब्लम्स के बारे में, यानी कि फ़ीमेल्स को जनरली क्या-क्या प्रॉब्लम्स हो सकती हैं, या जनरली यूँ कह सकते हैं कि हमारे पास ओपीडी में या हॉस्पिटल में जो जनरली फ़ीमेल्स आती हैं वो क्या-क्या कंप्लेंट्स लेके आती हैं। हो सकता है कि कोई कंप्लेंट आपसे रिलेटेड हो और आपको उसके अपने सवाल का जवाब मिल जाए। हो सकता है कि आप DOCTOR के पास नहीं जा पा रही हो और आप DOCTOR से नहीं पूछ पा रही हो कि ये आपकी प्रॉब्लम है, और हो सकता है कि आपको ये पता ही नहीं हो कि ये प्रॉब्लम भी है। तो मेरे साथ बने रहिए इस वीडियो में, तो कॉमन गायनिक्स प्रॉब्लम्स के बारे में आप समझ पाएंगे और उनके इलाज के बारे में और उनके समाधान के बारे में आप जान पाएंगे। तो जो सबसे कॉमन प्रॉब्लम है जिसके लिए सबसे ज़्यादा लेडीज़ हमसे मिलती है वो है वाइट डिस्चार्ज। वाइट डिस्चार्ज यानी कि वजाइना से होने वाला सफ़ेद पानी, या यूँ कह सकते हैं कि गीलापन जो रहता है उसको। जनरली ये मिथ होता है कि जितना भी वाइट डिस्चार्ज आता है वो बीमारी वाला होता है, बट मैं आपको यहाँ सबको एक ही बात समझाना चाहूँगी, जो भी वाइट पानी वजाइना से आ रहा है वो बीमारी वाला नहीं होता है, फिजियोलॉजिकल भी होता है, यानी कि नॉर्मल भी होता है। जैसे अपने मुंह में लार आती है, सलाइवा आती है, वैसे ही योनि द्वार से या बच्चेदानी का जो मुंह होता है, सर्विक्स होती है, वहाँ से भी डिस्चार्ज आता है जो कि एब्सोल्युटली नॉर्मल होता है। और जो वजाइना को गीला रखने के लिए यानी योनि मार्ग को लुब्रिकेट रखने के लिए नॉर्मल एक फिजियोलॉजिकल प्रोसीजर है जो होना चाहिए। नहीं तो अगर ये सूख जाता है, यानी कि जैसे मीनोपॉजल लेडीज़ होती हैं, जो ओल्ड एज लेडीज़ होती हैं, अपनी उम्र दराज लेडीज़ होती हैं, उनमें अंदर का रास्ता सूख जाता है तो वो फट जाता है या उसमें खुजली होने लग जाती है या उनमें कई बार ब्लीडिंग होने लग जाती है, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। तो जो महीने के बीच के दिनों में पानी आता है वो एब्सोल्युटली नॉर्मल होता है, लेकिन यदि आपको पानी आने के साथ खुजली है, जलन है या दर्द है या और किसी प्रकार का ब्लड मिक्स डिस्चार्ज आ रहा है तो डेफिनेटली ये बीमारी वाला हो सकता है। इसके लिए आपको DOCTOR से कंसल्ट करना चाहिए। दूसरी सबसे कॉमन समस्या जो लेडीज़ हमारे पास लेकर आती है वो महीने की समस्या। या तो किसी को महीना बहुत ज़्यादा आ रहा होता है या किसी को कम आ रहा होता है। तो हमें ये पता होना चाहिए कि नॉर्मल क्या है तो हम एबनॉर्मल निकाल पाएंगे। यदि आपको पच-, 21 दिन से लेकर 35 दिन तक ब्लीडिंग होती है तो नॉर्मल है। यदि आपका पीरियड 21 दिन से लेकर 35 दिन के बीच में आता है तो वो नॉर्मल ही काउंट होता है। 3 दिन से लेकर 5 दिन तक नॉर्मल ब्लीडिंग होती है, लेकिन अगर ये 7 दिन तक भी होती है तो भी नॉर्मल काउंट होती है। अब एबनॉर्मल क्या है? यदि आपको 21 दिन से पहले पीरियड आता है या 35-40 दिन से भी ऊपर पीरियड आता है तो एबनॉर्मल कह सकते हैं। ब्लीडिंग एक से एक दिन से भी कम होती है तो उसको कम ब्लीडिंग बोल सकते हैं, या फिर आपको सात आठ दिन तक लगातार हैवी ब्लीडिंग होती है, यानी कि एक दिन में आपको चार पांच पैड यूज़ करने पड़ रहे हैं और ब्लीडिंग के साथ बड़े बड़े क्लॉट्स भी पास हो रहे हैं, थक्के भी बन रहे हैं, तो डेफिनेटली ये ब्लीडिंग ज़्यादा है। तो इस तरीके की यदि आपको कोई समस्या है कि आपका पीरियड बहुत जल्दी जल्दी आता है, इक्कीस दिन से कम पर आता है, आपको सात आठ दिन तक लगातार हैवी ब्लीडिंग हो रही है, क्लॉट्स पास हो रहे हैं, बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा है, तो ये एबनॉर्मल है, आपको तुरंत डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए, क्योंकि यदि आपको ब्लीडिंग बहुत ज़्यादा होगी तो आपके शरीर में खून की कमी हो जाएगी और आगे चलकर ये प्रॉब्लम दे सकता है। और इसके बहुत सारे कारण होते हैं हैवी ब्लीडिंग के, जो कि हमने एक अलग वीडियो में कवर किए हैं, तो आप डिस्क्रिप्शन में उसके लिंक में जाकर उसे देख सकते हैं। यदि आपको दिन चढ़कर आते हैं, पीरियड कम आता है, तो आपको हो सकता है कि पीसीओडी की तकलीफ़ हो, उसमें भी हमने एक अलग से पीसीओडी पर वीडियो बनाया हुआ है, आप उसको जाकर सुन सकती हैं, तो आप अपना पीसीओडी के बारे में जानकारी हासिल कर सकती हैं। यदि आपको पीरियड्स के दौरान बहुत ज़्यादा दर्द होता है तो वो भी चिंताजनक स्थिति हो सकती है, क्योंकि ये एंडोमेट्रियोसिस को इंडिकेट करता है और एंडोमेट्रियोसिस आजकल होने वाली बहुत कॉमन बीमारी है। दस में से एक महिला को एंडोमेट्रियोसिस पाया जाता है। एंडोमेट्रियोसिस के अंदर पीरियड्स के टाइम पे काफ़ी ज़्यादा पेन होता है, पीरियड्स के अलावा भी पेन हो सकता है लोअर एब्डोमेन के अंदर, इसके अलावा आपको इंटरकोर्स के टाइम पे काफ़ी ज़्यादा पेन हो सकता है, किसी किसी को पॉटी पास करने में या यूरिन पास करने में भी पेन होता है और किसी को महीने भर भी दर्द बना रहता है। तो ऐसी स्थिति में आप डॉक्टर से संपर्क करके अपनी सोनोग्राफी ज़रूर करवा लीजिए, जिससे कि आपको ये पता चल जाए कि कहीं आपको एंडोमेट्रियोसिस तो नहीं है। पीरियड्स में अगर पेन ज़्यादा रहता है तो हो सकता है कि आपको एंडोमेट्रियोसिस के अलावा फाइब्रॉइड्स हो सकते हैं, पॉलिप हो सकता है और किसी प्रकार की समस्या हो सकती है। तो सोनोग्राफी से सारी समस्याओं का आसानी से पता लगाया जा सकता है और सभी समस्याओं का दूरबीन से इलाज संभव है। इसके अलावा किसी किसी लेडीज़ को यदि वो प्रेगनेंसी के लिए प्लान कर रही होती हैं तो उनको प्रेगनेंसी नहीं हो रही है तो इनफर्टिलिटी की समस्या होती है। तो इनफर्टिलिटी के लिए जनरली हम कपल को हमेशा कहते हैं कि एक साल तक आप लगातार ट्राई कीजिए और एक साल के बाद भी यदि आपको प्रेगनेंसी नहीं होती है तो आपको इनफर्टिलिटी का चेकअप कराना चाहिए। लेकिन यदि आपकी उम्र ज़्यादा है, यानी कि पैंतीस साल से ऊपर है, या आप हस्बैंड और वाइफ अलग अलग रहते हैं और कभी कभार मिल पाते हैं, तो आप डॉक्टर के सहयोग से आप जल्दी प्रेगनेंसी अचीव कर सकते हैं। तो ऐसी स्थिति में आप डॉक्टर से मिलकर अपने टेस्ट और चेकअप करवा सकती हैं ताकि आपको फर्टिलिटी हो सके, यानी कि आपको प्रेगनेंसी हो सके और आप एक स्वस्थ बच्चे को जन्म दे सकें। इसके अलावा आपको इंटरकोर्स के दौरान प्रॉब्लम हो सकती है, यानी कि हो सकता है कि आपको इंसर्शन प्रॉब्लम हो या इंटरकोर्स के टाइम पे पेन होता हो, तो ऐसी स्थिति में कई बार वजाइना में इन्फेक्शन हो सकता है या बच्चेदानी के अंदरूनी कोई तकलीफ़ हो सकती है या एंडोमेट्रियोसिस हो सकता है। तो आप जब गायनिक के पास जाती हैं तो आपका नीचे से चेकअप करके आपको समझा सकती हैं कि क्या क्या प्रॉब्लम है और क्या क्या समाधान है, क्योंकि बिना चेकअप के कोई भी आपको ये नहीं बता पाएगा कि एग्जैक्ट आपको पर्सनली प्रॉब्लम क्या है जिसका कि इलाज किया जाना चाहिए। इसके अलावा भी यदि आपको लगता है कि कोई ऐसी और प्रॉब्लम है जो आप हमसे डिस्कस करना चाहती हैं तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख के पूछ सकती हैं, मैं या मेरी टीम में से आपको जवाब देने की पूरी कोशिश करेंगे। और यदि फिर भी आपको लगता है कि आपकी प्रॉब्लम का सोल्यूशन नहीं हुआ तो आप हमें jaipur doorbeen hospital में विजिट करके हमसे मिल सकती हैं। इसी प्रकार के और वीडियोस के द्वारा जानकारी हासिल करने के लिए अभी तक यदि आपने हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और नोटिफिकेशन के बटन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि आगे के वीडियोस के आपको नोटिफिकेशन मिलते रहें। हम आपसे फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक नमस्कार।